नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राधे राधे, जय हिंद। स्वागत है आप सबका Mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर और मैं चांदनी Mahendras तहे दिल से आप सबका स्वागत करती हूँ। तो बज चुके हैं सुबह के साढ़े छह और आज है 18 जनवरी, तो बिल्कुल मंडे से शुरुआत हो रही है, नए डे की शुरुआत हो रही है और नए डे को जो है और नए वीक को बड़े ही जोश के साथ क्या करना है, आगे बढ़ाना है और अपने टारगेट सेट कर लेना है कि इस पूरे वीक में आप जो है आपको कौन कौन से टारगेट जो है वो करने हैं। जल्दी से बता दो कि वॉइस ऑडिबल है कि नहीं, वीडियो क्लियर है कि नहीं, everything is okay, all set. तो देख लेते हैं हमारे साथ साथ कौन कौन कनेक्ट हो चुका है। तो very good morning to all of you. Kiran ma'am जुड़ चुकी है हमारे साथ, Praveen sir is here, Sonia ma'am जुड़ चुकी है हमारे साथ, Tapas sir is here, Manoj Kumar is here, Arjun sir, Sona ma'am, very good morning, very good morning to all of you. Abhishek sir जुड़ चुके हैं हमारे साथ, ओके सोना मैम आ गई हैं, विलन दुबे गुरुकुल पहुंच चुके हैं, Gudiya ma'am is here, Gulshan sir, Vinita ma'am पहुंच चुकी है हमारे साथ, Dharmpal Dharm sir is here, okay चलो तो जल्दी से जितने भी कैंडिडेट्स हमारे साथ कनेक्टेड है फटाफट सेशन को आप जहां जहां पर भी जुड़े हुए हैं क्या कर देना है, शेयर कर देना है, जिससे ज्यादा से ज्यादा कैंडिडेट्स जो हैं हमारे साथ जुड़ पाए। Very good morning Sharad sir, okay Sharad sir भी जुड़ चुके हैं आज हमारे साथ बहुत दिन बाद। Shiv Kumar sir is here, dear English mate जुड़ चुके हैं हमारे साथ, Deepak sir is here, okay Piyush Raj sir जुड़ गए हैं। तो फटाफट सेशन को जो है स्टार्ट करते हैं और शुरुआत करते हैं हमारे आज के हैशटैग से जो है कौन सा, ड्रीम बिग और वर्क स्मार्ट। तो बड़ा सोचते हुए स्मार्टली वर्क करना है। बहुत सारे एग्जामिनेशन लाइंड अप है, आप में से बहुत सारे लोगों की जो है एग्जामिनेशन आईबीपीएस पीओ के जो है वो मेंस होगा, किसी किसी का आरआरबी पीओ का मेंस है, किसी के जो है आने वाले अपकमिंग एग्जामिनेशन है आरआरबी क्लर्क का रिजल्ट भी अवेटेड है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो एसबीआई के एग्जामिनेशन है, तो बहुत सारे एग्जामिनेशन लाइंड अप है, इंटेलिजेंस ब्यूरो, एसएससी है, रेलवे का जो है थर्ड फेज के एग्जामिनेशन भी स्टार्ट होने वाले हैं। तो अगर मैं बात करूं तो आज से जो है, आज से आईबीपीएस आरआरबी पीओ के लिए जो है मेंस के बैच की शुरुआत हो रही है जूम प्लेटफॉर्म पर। तो बिल्कुल जो है एक लिंक शेयर की गई थी टेलीग्राम पर और वेरियस Mahendras के चैनल्स पर, उस लिंक को फिल करके आप आरआरबी पीओ मेंस का जो फ्री ऑफ कॉस्ट बैच है, ये 10 दिन का आपका क्रैश कोर्स है, तो बिल्कुल बेहतरीन तरीके से तैयारी करा दी जाएगी, जिसकी शुरुआत आज से हो रही है। सुबह 7 बजे से भाई इन बैच की शुरुआत हो रही है। तो जल्दी से बढ़ते हैं आज के इंपॉर्टेंट डे की तरफ। तो अकॉर्डिंग टू आर चार्ट आज कोई इंपॉर्टेंट डे नहीं है, अगर कोई इंपॉर्टेंट डे रहेगा तो बिल्कुल उसे क्या कर लिया जाएगा, अपडेट कर लिया जाएगा। और जल्दी से बता दो कि सब लोग ब्रेनस्टॉर्मिंग एमसीक्यू के लिए रेडी हो कि नहीं। अच्छा, बहुत सारे में आप ही में से कुछ कैंडिडेट्स ने ये कहा था कि बहुत सारे एमसीक्यूज ना कराए जाएं या न्यूज के बाद एमसीक्यूज कराए जाएं, तो बिल्कुल आज जो है बिल्कुल थोड़े से एमसीक्यूज हम स्टार्टिंग में करेंगे, सिर्फ एक बार जो है ओवरव्यू रिवाइज करने के लिए, बाकी एमसीक्यूज जो है हम न्यूज के बाद में करेंगे डेफिनेटली। तो जल्दी से बता दो कि सब लोग रेडी हो कि नहीं, और जितने भी कैंडिडेट जुड़े हुए कहाँ जाना कमेंट बॉक्स में, भाई चोरी चोरी चुपके चुपके सेशन देखने की नहीं होती है, कहाँ जाओगे कमेंट बॉक्स में और आंसर देना स्टार्ट कर देना है। और पहला क्वेश्चन आ रहा है आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर, वो ये है।
Recently, Startup India International Summit was held in New Delhi, which saw participation of members of BIMSTEC countries, that is Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation countries, under the event name. हाल ही में नई दिल्ली में स्टार्टअप इंडिया इंटरनेशनल समिट का आयोजन किया गया, जिसमें बिम्स्टेक सदस्य जो है वो शामिल रहे। अब ये बिम्स्टेक कंट्रीज कौन सी हैं? बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की पहल खाड़ी वाली कंट्रीज हैं। आपको बताना है कि इस इवेंट का नाम क्या था, ठीक है। ये जो स्टार्टअप इंडिया अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन हुआ है, इस इवेंट का नाम क्या था, ये बताना है आपको। तो जल्दी से बता दो भाई, इस इवेंट का नाम क्या था, फटाफट बता दो कि इस इवेंट का नाम क्या था। बिल्कुल आपके पास ऑप्शन है super start Asia 100 operation, Aarambh operation secure या फिर प्रारंभ। तो बिल्कुल आंसर आ गया है। इस इवेंट का नाम क्या था? प्रारंभ। पीयूष गोयल जी ने इसकी क्या की थी, लॉन्चिंग की न्यू दिल्ली में। अगर हम बात करें किसके बारे में, बिम्स्टेक के बारे में, तो बिम्स्टेक कंट्रीज जो थी इसमें चीफ गेस्ट के तौर पर शामिल रही। ये जो बिम्स्टेक समूह है, बंगाल की खाड़ी का जो समूह है, इसे बनाया गया था, ध्यान रखना कब, 1997 में। इसे कब बनाया गया था, 1997 में। अगर हम बात करें तो इसका सेक्रेटेरिएट जो है, इसका सेक्रेटेरिएट कहां पर है, ढाका में है। इसका सेक्रेटेरिएट है कहां पर, ढाका बांग्लादेश में है। बिम्स्टेक की बात करें तो मेंबर कंट्रीज कितनी शामिल है, 7 शामिल है। सार्क में 8 मेंबर कंट्रीज है और बिम्स्टेक में कितनी मेंबर कंट्रीज है, जो है 7 मेंबर कंट्रीज है। तो ध्यान रखना बिम्स्टेक में जो है लेटर्स भी कितने हैं, 7 हैं। तो बिम्स्टेक में मेंबर कंट्रीज भी कितनी है, 7 है। कौन कौन सी है भाई, बांग्लादेश है, भूटान, इंडिया, म्यांमार, ठीक है। सार्क में जो है म्यांमार प्रेजेंट नहीं है, वहां पे कौन सी कंट्री है, मालदीव्स है। इसके अलावा नेपाल है, इसके अलावा श्रीलंका है और इसके अलावा कौन सी है, थाईलैंड है। अगर मैं बात करूं कॉमन कंट्रीज की तो सिर्फ म्यांमार और थाईलैंड जो है अलग है, बाकी सारी के सारी कॉमन कंट्रीज किसमें भी प्रेजेंट है, सार्क में भी प्रेजेंट है। किसमें भी प्रेजेंट है, सार्क में भी प्रेजेंट है। और ध्यान रखना बिम्स्टेक के जो एट प्रेजेंट सेक्रेटरी जनरल हैं, बिम्स्टेक के जो एट प्रेजेंट सेक्रेटरी जनरल है उनका नाम है टेंजिन लेकपाल, ठीक है। उनका नाम जो है टेंजिन लेकपाल, ये भूटान को ही बिलोंग करते हैं। कहाँ से बिलोंग करते हैं, भूटान को ही बिलोंग करते हैं। अब बिम्स्टेक मेंबर कंट्रीज जो है इनकी जो समिट्स हुई है, ये सम्मेलन कब कब हुआ है, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। मैं यहाँ पे मेंशन कर दे रही हूँ कि बिम्स्टेक की समिट जो है, बिम्स्टेक का सम्मेलन जो है वो कब कब हुआ है, क्योंकि बिम्स्टेक का सम्मेलन, ये जो बंगाल की खाड़ी कंट्रीज का सम्मेलन है, ये भी इंपॉर्टेंट है बिल्कुल। अगर हम बात करें तो सबसे पहला सम्मेलन हुआ था बिम्स्टेक का 2014 में। अच्छा, ये जो सम्मेलन होता है वो कैपिटल सिटी में ही होता है, ठीक है ना, कैपिटल में ही होगा। तो 2014 का सम्मेलन जो हुआ था वो हुआ था थाईलैंड में, मतलब कहां पर हुआ होगा, बैंकॉक में हुआ होगा। दूसरा सम्मेलन जो हुआ फिर हुआ 2000, सॉरी ये कितना है, 2004 है। दूसरा सम्मेलन कब हुआ, 2008 में, और कहां पर हुआ, इंडिया में, मतलब न्यू दिल्ली में।
तीसरा जो बिम्स्टेक का सम्मेलन हुआ था वो हुआ था कब? 2014 में। और ये सम्मेलन हुआ था कहाँ पर? म्यांमार में। तो म्यांमार की कैपिटल क्या है? नेपीदाओ, वहां पर हुआ था। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो चौथा सम्मेलन जो हुआ वो हुआ 2018 में, कहां पर? नेपाल में, नेपाल की कैपिटल मतलब काठमांडू में। और जो पांचवा सम्मेलन है वो प्रपोज्ड है कि होगा कब? 2022 में। और ये जो प्रपोज्ड है होगा कहां पर? श्रीलंका में। कहां पर प्रपोज्ड है भाई? श्रीलंका में प्रपोज्ड है, मतलब श्रीलंका की कमर्शियल कैपिटल कोलंबो में। तो श्रीलंका की भी दो कैपिटल है, एक कोलंबो, एक श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे। कोलंबो कमर्शियल कैपिटल कही जाती है, सी से कोलंबो, सी से कमर्शियल ध्यान रखना। और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे वहां की एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल, प्रशासनिक कैपिटल कही जाती है। बिल्कुल, यस, ओके। <clears throat> चलो, very good morning Ranjana ma'am, बहुत बढ़िया, वेरी गुड मॉर्निंग। फटाफट सेशन को क्या कर देना, आप जहां जहां पर भी कनेक्टेड है सेशन को शेयर कर देना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। <clears throat> Which of the following act is exclusively intended to deal with the combating hunting and poaching? निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा अधिनियम है जो विशेष रूप से शिकार और अवैध शिकार से निपटने के लिए बनाया गया है? तो आपको बताना है इनमें से ऐसा कौन सा एक्ट है जो हंटिंग और पोचिंग के लिए बनाया गया है, उससे लड़ने के लिए बनाया गया है। तो अवैध शिकार से लड़ने के लिए जो एक्ट बनाया गया है वो बिल्कुल कौन सा है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। कब का है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कब का? 1972 का। तो देखो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट का ईयर भी क्या रहेगा? डेफिनेटली इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट आ रहा है अगला question, Chitragupta temple is located in which Indian state? Chitragupta मंदिर जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? आपको बताना है कि इनमें से चित्रगुप्त टेम्पल जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है। अच्छा, ये जो चित्रगुप्त टेम्पल है ना, ये जो हिंदू गॉड मतलब डेथ के जो गॉड कहे जाते हैं, मतलब यम, उनके जो है उपलक्ष्य में बना हुआ है। तो चित्रगुप्त टेम्पल जो है यम टेम्पल कहा जाता है। और चित्रगुप्त टेम्पल जो है ये कहाँ पर लोकेटेड है? तमिलनाडु में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? तमिलनाडु में लोकेटेड है। Next question, where is the International Atomic Energy Agency headquartered? अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा आईएईए का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का हेडक्वार्टर पूछ रहा है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर पूछ रहा है। ऑप्शन है आपके पास न्यूयॉर्क, बर्न, मैड्रिड या फिर वियना। तो बिल्कुल इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का मुख्यालय हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है भाई? कहां पर लोकेटेड है? वियना ऑस्ट्रिया में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? वियना ऑस्ट्रिया में। और इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के नए डायरेक्टर जनरल जो बने थे उनका नाम क्या है? रफेल ग्रॉसी हैं, जो अर्जेंटीना से बिलोंग करते हैं। कौन है? रफेल ग्रॉसी हैं। अच्छा, वियना ऑस्ट्रिया में एक और इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर है, कौन सी है? OPEC, Organisation for Petroleum Exporting Countries का हेडक्वार्टर भी कहां पर है? वियना ऑस्ट्रिया में है, जबकि वियना ओपेक की मेंबर नहीं थी। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। In which state of India is the Doyang hydro electric dam located?
Doyang hydro electric dam जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो बिल्कुल न्यूज में बना हुआ है दोयांग हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम, और ये जो लोकेटेड है पानी से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट किया जाता है तो हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम है। और ये लोकेटेड है कहाँ पर भाई? नागालैंड में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? नागालैंड में लोकेटेड है। Next question, where in India is the Dhankara dance celebrated? Bharat में ढंकारा नृत्य जो है कहाँ पर मनाया जाता है? तो ढंकारा डांस फॉर्म जो है ये कहाँ का जो है डांस फॉर्म है? तो बिल्कुल ढंकारा नृत्य जो है ये सेलिब्रेट किया जाता है कहाँ पर? पंजाब का ये डांस फॉर्म है। पंजाब का गिद्दा भी है, इसके अलावा ढंकारा भी कहाँ का है? पंजाब का डांस फॉर्म है। Next question, the Naismith trophy is associated with which of the following sports? Naismith trophy जो है किस खेल से संबंधित है आपको बताना है। तो हाल ही में अगर मैं बात करूं तो गूगल ने डूडल बनाया था, ठीक है, गूगल ने जो है डूडल बनाया था, अगर आपने देखा होगा तो जैसे आप गूगल खोलते हो तो बीच में डूडल बना रहता है। और एक बात भाई, विकीपीडिया जो है 15 जनवरी को अपनी 20वीं जो है वर्षगांठ मना रहा था, ठीक है ना। विकीपीडिया जो है अपना बर्थडे सेलिब्रेट कर रहा था 15 जनवरी को, वो भी कुछ लोगों ने देखा होगा जब विकीपीडिया खोला होगा तो। तो नाइस्मिथ ट्रॉफी जो है वो किस खेल से संबंधित है? तो बिल्कुल नाइस्मिथ जी को जो है फाउंडर कहा जाता है उस गेम का, उनको इन्वेंटर कहा जाता है उस गेम का, और गूगल ने उनके उपलक्ष्य में उनकी याद में डूडल भी बनाया था। तो नाइस्मिथ ट्रॉफी जो है किस खेल से संबंधित है? बास्केटबॉल से संबंधित है। किस खेल से संबंधित है? बिल्कुल बास्केटबॉल से संबंधित है। और नाइस्मिथ जी के नाम पर ही जो है गूगल ने डूडल बनाया था। अगर मैं बात करूं नाइस्मिथ की तो वो इन्वेंटर कहे जाते हैं बास्केटबॉल खेल के। अब मुझे एक बात बता दो कमेंट बॉक्स में लिखकर, मैंने कल रात में भी क्वेश्चन पूछा था कि बास्केटबॉल के खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं, कितने प्लेयर्स होते हैं। कुछ लोगों ने कमेंट बॉक्स में आंसर किया था, कुछ अब देखो ना एवरीथिंग इज ओके, अब चेक करो ना एवरीथिंग इज ओके, ओके अब एवरीथिंग is okay. Naismith trophy जो है वो बिल्कुल बास्केटबॉल खेल से संबंधित है और बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं भाई? 5 आंसर आ रहा था, ठीक है ना, कितना आ रहा था? अब ओके है राधे सर, अब ओके है, ओके। कितना आंसर का आ रहा था? बास्केटबॉल में 5 खिलाड़ी होते हैं, पक्का निधि मैम? चलो 5 प्लस 7 मतलब 12 खिलाड़ी होते हैं भाई, 12 खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। अब देखो Jyotsna ma'am everything is okay. अगर अच्छा कहे कह रहे हैं सबके सब कि 5 खिलाड़ी होते हैं, चलो देख लेते हैं। क्रिकेट और फुटबॉल और हॉकी में तो कितने खिलाड़ी होते हैं? 11-11 होते हैं। बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं भाई? 5 खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। मैंने पूछा था वॉलीबॉल का, वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? 6। बेसबॉल की बात करें 9, रग्बी फुटबॉल की, रग्बी गेम तो देखा होगा, रग्बी फुटबॉल में 15, पोलो में 4, वाटर पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? 7, कबड्डी में भी कितने खिलाड़ी होते हैं? 7। तो वाटर पोलो और कबड्डी दोनों में 7-7 खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। हैंडबॉल में भी कितने खिलाड़ी होते हैं? 7, और खो खो में कितने होते हैं? 9। तो ये लिस्ट जो है आपको पीडीएफ में मिल जाएगी, तो प्लीज इसे एक बार क्या कर लेना, चेक कर लेना, क्योंकि नंबर ऑफ प्लेयर्स में से अक्सर मैंने देखा है कि क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन आपको रीजनिंग में भी पूछे जाते हैं, ठीक है। आप जब रीजनिंग में करते हो तब भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि क्रिकेट इज टू इलेवन है तो बेसबॉल इज टू कितना होगा, तो ये आपको पता होना ही चाहिए भाई नंबर ऑफ प्लेयर्स जो है कौन कौन से खेल में कितने होते हैं। तो बिल्कुल पीडीएफ में अपडेटेड है, एक बार क्या कर लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा। Okay, thank you so much Kiran ma'am.
ठीक है ना। अब सही है प्रवीण सर, चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आ रहा है, in which city is the National Institute of Nutrition located? राष्ट्रीय पोषण संस्थान जो है किस शहर में स्थित है? आपको बताना है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन कहां पर लोकेटेड है, राष्ट्रीय पोषण संस्थान जो है किस शहर में स्थित है? ऑप्शन है मुंबई, पुणे, चेन्नई या फिर हैदराबाद। तो बिल्कुल नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन कहां पर लोकेटेड है भाई? हैदराबाद में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? हैदराबाद में लोकेटेड है। Next question, the desert national park is situated in which part of India? Desert national park जो है भारत के किस भाग में स्थित है? डेजर्ट नेशनल पार्क जो है वो भारत के किस भाग में स्थित है? बिल्कुल निधि मैम, बाकी के जो रहते हैं खो खो में एक्स्ट्रा प्लेयर्स रहते हैं, ठीक है। डेजर्ट नेशनल पार्क जो है वो भारत के किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है ओडिशा में, झारखंड, राजस्थान या फिर न्यू दिल्ली। तो भाई डेजर्ट से ही समझ में आ जाना चाहिए कि डेजर्ट नेशनल पार्क कहाँ पर लोकेटेड होगा, राजस्थान में। अच्छा, एक राजस्थान में एक और इंपॉर्टेंट है, कौन सा? रणथंभौर नेशनल पार्क। और एक और अगर याद होगा तो कियोलादेव नेशनल पार्क जो है वो भी लोकेटेड है कहाँ पर? राजस्थान में लोकेटेड है। अच्छा, कियोलादेव नेशनल पार्क जो है ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी प्रेजेंट है। इसके अलावा जो है रामसार साइट में जुड़ने वाला चिल्का लेक के साथ ये पहला नेशनल पार्क था, ठीक है ना। तो ये कियोलादेव नेशनल पार्क राजस्थान का ये भी क्या रहेगा, डेफिनेटली इंपॉर्टेंट रहेगा। अब बढ़ रहे हैं अपने current affairs एनालिसिस के साथ, बाकी क्वेश्चंस जो है सेशन के बाद में करेंगे। तो सबसे पहली न्यूज आ रही है आपकी स्क्रीन पर। Indian entrepreneur Kiran Mazumdar Shaw among three vice new chairs of US India Business Council. भारतीय उद्यमी किरण मजूमदार शॉ अमेरिकी भारत व्यापार परिषद के तीन नए उपाध्यक्षों में क्या की गई है, शामिल की गई है। अगर मैं बात करें तो यूएस और इंडिया के रिलेशनशिप को और भी स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल बनाया गया है, ठीक है। इसमें जो है इंडिया की तरफ से इंडियन एंटरप्रेन्योर किरण मजूमदार शॉ जी जो बायोकॉन के अध्यक्ष हैं उन्हें क्या किया गया है, शामिल किया गया है। अगर हम और इस न्यूज के बारे में बात करें तो यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल बना हुआ है, ठीक है, जिसमें जो है टॉप कॉर्पोरेट लीडर्स को वाइस चेयरमैन बनाया गया है 2021 के लिए और ग्लोबल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में रखा गया है यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल के। तो इंडिया की तरफ से अगर मैं बात करूं तो इंडिया की तरफ से जो है वाइस चेयरमैन के लिस्ट में शामिल हुई है बायोकॉन की एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन किरण मजूमदार शॉ। इसके अलावा इस यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल में और कौन भी शामिल हुए हैं, एमवे कंपनी। भाई एमवे के प्रोडक्ट्स बहुत लोगों ने यूज किए होंगे, एमवे कंपनी है, इसके सीईओ मिलिंद पंत को भी शामिल किया गया है। Vice chair at Nasdaq, Nasdaq क्या है, यूएसए का स्टॉक एक्सचेंज जो है, नैस्डैक के एडवर्ड नाइट को भी इसमें क्या किया गया है, शामिल किया गया है। तो ये जो तीन नए अपॉइंटीज हैं ये यूएसआईबीसी में काम करेंगे, मतलब यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल में काम करेंगे।
जिसकी प्रेसिडेंट कौन है? निशा बिस्वाल है। जिसकी प्रेसिडेंट कौन है? निशा बिस्वाल है। और ये जो यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल है ये रिलेशनशिप को और स्ट्रॉन्ग करता है, स्ट्रेंथन करता है इंडिया और यूएस के बीच के रिलेशनशिप को, कमर्शियल रिलेशनशिप को। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा कि इंडिया की तरफ से जो है कौन शामिल हुई है, तो वो बिल्कुल कौन है? किरण मजूमदार शॉ जी, जो बायोकॉन की चेयरपर्सन है। नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। Yes Bank joins hands with Aditya Birla Financial Services to launch wellness themed credit cards. Yes Bank ने आदित्य बिरला फाइनेंशियल सर्विसेज के साथ एक अग्रीमेंट पर साइन किया है, जिसमें येस बैंक के कस्टमर्स जो है अब आदित्य बिरला फाइनेंशियल सर्विसेज की अलग-अलग सिक्योरिटीज और अलग-अलग फैसिलिटीज का क्या कर पाएंगे, लाभ ले पाएंगे। और इसे नाम दिया गया है वेलनेस थीम्ड क्रेडिट कार्ड्स। तो दोनों मिलकर जो है वेलनेस थीम्ड क्रेडिट कार्ड्स क्या कर रहे हैं, लॉन्च कर रहे हैं। कौन? Yes Bank Aditya Birla Financial Services के साथ मिलकर। अब इस न्यूज के बारे में और थोड़ी सी बात करें। अगर हम बात करें येस बैंक वेलनेस जो क्रेडिट कार्ड रहेगा, जो ये पार्टनरशिप करके बना रहा है Aditya Birla wellness private limited के साथ, ये एक हेल्थ कार्ड रहेगा पूरी तरीके से, जो हेल्थ और वेलनेस ऑफ कस्टमर्स की तरफ ध्यान देगा। इसके जो क्रेडिट कार्ड होल्डर्स रहेंगे उन्हें कॉम्प्लीमेंट्री हेल्थ बेनिफिट्स मिलेगा जब वो आदित्य बिरला मल्टीप्लाई ऐप में अपने आप को क्या कर लेंगे, रजिस्टर कर लेंगे। तो जो आदित्य बिरला वेलनेस वाले जो एम्प्लॉ, अ, अगर मैं बात करूं ग्राहक हैं, इसके अलावा येस बैंक के ग्राहक हैं, तो दोनों को ये अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, दोनों को ये फंक्शनैलिटीज मिलेंगी इस पर्टिकुलर क्रेडिट कार्ड में, जिसमें एनुअल हेल्थ चेकअप मिलेगा, इसके अलावा राउंड द क्लॉक डॉक्टर या फिर काउंसलर हेल्पलाइन मिलेगी, इसके अलावा home based workout sessions provide किए जाएंगे, पर्सनलाइज्ड डाइट प्लान्स प्रोवाइड किए जाएंगे। तो ये जो क्रेडिट कार्ड है इसमें जो है बहुत सारी फैसिलिटीज दी जा रही हैं, ठीक है। इसमें जो है कॉम्प्लीमेंट्री बेनिफिट्स दिए जा रहे हैं, हेल्थ चेकअप करने जाएंगे तब भी कॉम्प्लीमेंट्री जो है बेनिफिट्स मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा डाइट प्लान्स जो है उसमें भी क्या मिलेंगे आपको, कॉम्प्लीमेंट्री बेनिफिट्स मिलेंगे। तो येस बैंक ने Aditya Birla wellness private limited के साथ मिलकर जो है एक नया क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, जिसे नाम दिया गया है Yes Bank wellness plus credit card. Next अगर हम बात करें तो द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, इन सारे न्यूज़पेपर का एक देख रहे हैं जस्ट कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट रहा है इन सारे न्यूज़पेपर में आज। तो सबसे पहले पीएम मोदी जो है वो भूमि पूजन करेंगे अहमदाबाद मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के दूसरे चरण का, ठीक है। पीएम मोदी जी जो है आज, ठीक है, ये 17 जनवरी की न्यूज है, रात में ही फ्लैश हुई थी, तो आज पीएम मोदी जी जो है भूमि पूजन करने वाले हैं अहमदाबाद मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के फेज 2 का। इसके अलावा सूरत मेट्रो रेल प्रोजेक्ट की भी क्या की जा रही है, शुरुआत की जा रही है आज। तो बिल्कुल मैसिव रैपिड ट्रांजिट सिस्टम है, बहुत तेजी से मेट्रोज जो है वो हमारे देश में बढ़ती जा रही है। हाल ही में हमने कोलकाता में भी देखा था, तो अहमदाबाद मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का दूसरा चरण चालू कर रहे हैं और सूरत मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का क्या किया जा रहा है, शुरा-, शुभारंभ किया जा रहा है आज।
नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ रही हैं तो national highway authority of India ने ये कहा है कि उसने सिर्फ एक सप्ताह में 534 किलोमीटर्स रिकॉर्ड रोड का क्या किया है, कंस्ट्रक्शन किया है, हाईवेज का कंस्ट्रक्शन किया है। तो बहुत बड़ी बात है। रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज मिनिस्ट्री ने ये कहा है कि उसने जो है 534 किलोमीटर्स नेशनल हाईवे का निर्माण किया है सिर्फ और सिर्फ पिछले हफ्ते में। तो कोविड उन्नीस की वजह से इतनी सारी चीजें जो है रुकी हुई थी, तो एकदम से सारी चीजें क्या हुई हैं, रोल आउट हुई हैं, सारी चीजें जो है वो क्या हुई हैं, एकदम से तेजी से क्या हुई हैं, बनना चालू हुई हैं। तो ये जो है एक इंपॉर्टेंट सेवरल इनिशिएटिव्स का एक कंस्ट्रक्शन रहेगा कि 534 किलोमीटर्स के नेशनल हाईवे जो है सिर्फ एक सप्ताह में बना लिए हैं। जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता देना कि रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज मंत्रालय किसके पास है, रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवेज मंत्रालय किसके पास है, और जिनके भी पास है उनका चुनावी क्षेत्र क्या है, जिनके भी पास है ये मंत्रालय उनका चुनावी क्षेत्र क्या है। तो हाईवेज और रोड ट्रांसपोर्ट मंत्रालय किसके पास है। जब तक हम बात कर लेते हैं किसके बारे में, एनएचएआई के बारे में, national highway authority of India के बारे में। National highway authority of India जो है इसे 1988 में बनाया गया था भारत सरकार के द्वारा। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में ही है, ठीक है ना। National highway authority of India का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में ही, क्योंकि गवर्नमेंट के अंदर काम कर रही है, ये ऑटोनॉमस एजेंसी है। और इसके चेयरपर्सन कौन है, तो national highway authority of India के चेयरपर्सन कौन है भाई, संजीव रंजन जी हैं। एट प्रेजेंट जो है चेयरपर्सन कौन है, संजीव रंजन जी हैं national highway authority of India की, ठीक है। चेयरपर्सन की बात कर रहे हैं। अगर हम बात करें किसके बारे में, चेयरमैन के बारे में, अगर हम बात करें किसके बारे में, चेयरमैन के बारे में, जिन्हें जो है छह महीने का एक्सटेंशन दिया गया था, वो कौन थे, सुखबीर सिंह संधू जी थे। वो कौन थे, सुखबीर सिंह संधू जी थे, ठीक है ना। जल्दी से बता दो भाई, जल्दी से बता दो, नेशनल हाईवेज जो है, हाईवे मिनिस्ट्री किसके पास है? बिल्कुल नितिन गडकरी जी के पास है। और कौन सा मंत्रालय है नितिन गडकरी जी के पास? नागपुर महाराष्ट्र उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है। नितिन गडकरी जी के पास जो है हाईवेज मंत्रालय, ट्रांसपोर्ट मंत्रालय के अलावा जो है, ट्रांसपोर्ट मंत्रालय के अलावा जो है कौन सा मंत्रालय और भी शामिल है? जल्दी से बता दो। हाईवेज के अलावा कौन सा मंत्रालय भी है? तो बिल्कुल कौन सा मंत्रालय भी है इनके पास, एमएसएमई मिनिस्ट्री भी है। कौन सा मंत्रालय भी है भाई? एमएसएमई मिनिस्ट्री भी है, ठीक है ना। माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस भी किनके पास है? नितिन गडकरी जी के पास ही है, नितिन गडकरी जी के पास ही है। ओके, चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगले क्वेश्चन, अगली जो है न्यूज की तरफ, और अगली न्यूज आ रही है Indian classical musician Ustad Ghulam Mustafa Khan ji का हाल ही में क्या हो गया है, निधन हो गया है। तो हमें क्या ध्यान रखना है कि पद्म विभूषण अवार्डी उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा खान जी का जो हाल ही में निधन हो गया है, तो ये पूछा जाता है कि उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा खान जी किस फील्ड से एसोसिएटेड थे, तो इंडियन क्लासिकल म्यूजिशियन थे, म्यूजिक से एसोसिएटेड थे। इनका हाल ही में क्या हुआ है, निधन हुआ है। इन्हें पद्म विभूषण अवार्ड, मतलब इंडिया का दूसरा सबसे बड़ा सिविलियन अवार्ड, पहला तो भारत रत्न है, पद्म विभूषण मिला था इन्हें 2018 में, पद्म भूषण मिला था इन्हें 2006 में, और पद्मश्री से भी नवाजे गए हैं ये कब, 1991 में।
2003 में इन्हें संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड दिया गया था, जो हाईएस्ट इंडियन का रिकॉग्निशन होता है। आर्टिस्ट को जो है सबसे ज्यादा रिकॉग्नाइज अगर कोई करता है तो वो संगीत नाटक नाटक एकेडमी अवार्ड रहता है। तो 2003 का इन्हें संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड से भी क्या किया गया था, नवाजा गया था। नेक्स्ट बढ़ रहा है अगली न्यूज की तरफ। तो केजी शंकर जी का भी हाल ही में क्या हो गया है, निधन हो गया है। तो आप देख रहे हो कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने ट्वीट करके जो है अपने कॉन्डोलेंसेस दिए हैं। केजी शंकर जी, केजी शंकर जी जो हैं ये एमएलए थे, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली थे, एमएलए थे पुडुचेरी असेंबली से। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो इन्होंने बीजेपी के लिए भी जो है बहुत काम किया है। तो इनका हाल ही में क्या हो गया, निधन हो गया। तो ध्यान रखना है पुडुचेरी असेंबली से ये क्या थे, एमएलए थे, बीजेपी को क्या करते थे, ये बिलोंग करते थे। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो नेशनल रोड सेफ्टी मंथ का शुभारंभ किया जा रहा है आज से, ठीक है। नेशनल रोड सेफ्टी मंथ का जो है शुभारंभ किया जा रहा है आज से। पहले नेशनल रोड सेफ्टी वीक हुआ करता था, अब जो है नेशनल रोड सेफ्टी मंथ पूरा महीना जो है वो रोड्स को पूरी तरीके से डेडिकेट किया जा रहा है। तो नेशनल रोड सेफ्टी मंथ का शुभारंभ किया जा रहा है आज से। ये चलेगा 18 जनवरी से लेकर कब तक, 17 फरवरी तक। 18 जनवरी से लेकर कब तक चलेगा, 17 फरवरी तक चलेगा। चलो 18 जनवरी से लेकर 17 फरवरी तक ये नेशनल रोड सेफ्टी मंथ जो है वो सेलिब्रेट किया जाएगा। अगर हम बात करें तो इस रोड सेफ्टी मंथ में होगा क्या, अवेयरनेस फैलाई जाएगी रिगार्डिंग रोड सेफ्टी और कैसे जो है रोड एक्सीडेंट्स को रिड्यूस किया जा सकता है, इस पर जो है ये पूरा का पूरा मंथ चलेगा। अगर हम बात करें तो न्यू दिल्ली में इसका इनॉग्रल फंक्शन होगा, जिसमें defence minister Rajnath Singh ji, road transport और highways minister Nitin Gadkari ji, minister of state for road transport general retired VK Singh ji, इसके अलावा नीति आयोग के सीईओ अमिताभ कांत जो हैं इस इवेंट को स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। अगर हम बात करें तो बहुत सारी एक्टिविटीज जो है वो भी चालू की जा रही हैं। एक national championship space speed challenge किया जा रहा है, national championship safe speed challenge जो है उसकी शुरुआत की जा रही है वाघा बॉर्डर से कन्याकुमारी तक, वाघा बॉर्डर से कन्याकुमारी तक, जिसमें रोड सेफ्टी के लिए बहुत सारे अवार्ड्स दिए जाएंगे अलग अलग इंस्टीट्यूशंस को, अलग अलग स्टेट्स को ये अवार्ड्स, अलग अलग कंपनीज और इंश्योरेंस कंपनीज को ये अवार्ड से नवाजा जाएगा। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो मोदी जी ने एक startup India seed fund scheme की शुरुआत कर दी है सौ करोड़ हजार करोड़ की पूंजी के साथ। जो स्टार्टअप्स होते हैं, नए उद्यमी होते हैं और जो नई कंपनी होती है उन्हें प्रॉपर पैसा मिल पाए और उन्हें कभी भी जो है फाइनेंशियली कोई क्राइसिस ना आए शुरुआत करते समय अपने बिजनेस को, उसके लिए नेशनल जो है एक मोदी जी ने फंड ही स्कीम लॉन्च कर दी है जिसका नाम क्या है, startup India seed fund scheme. तो यहाँ पे सीड फंड का मतलब है जब किसी भी स्टार्टअप को स्टार्ट करने के लिए जो है बेसिक अमाउंट की जरूरत पड़ती है तो उसे कमी ना पड़े।
उसके लिए स्कीम की क्या की गई है, शुरुआत की गई है। तो प्रारंभ जो स्टार्टअप इंडिया अंतर्राष्ट्रीय समिट हुआ न्यू दिल्ली में, वहां पर ये घोषणा कर दी गई है। अगर मैं बात करूं तो ये पांचवी एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई स्टार्टअप इंडिया इनिशिएटिव की। अगर हम बात करें तो ये जो startup India seed fund scheme की शुरुआत की गई है स्टार्टअप्स के लिए, इसके लिए कितना अमाउंट दिया गया है, तो हजार करोड़ से इस योजना की, इस फंड की क्या कर दी गई है, शुरुआत कर दी गई है, ध्यान रखना। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो पेट्रोलियम और नेचुरल गैस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया एक प्रोग्राम जिसका नाम है क्या, सक्षम। एक प्रोग्राम जो है लॉन्च किया गया जिसका नाम है क्या, सक्षम। अब मुझे सक्षम का फुल फॉर्म लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स में। अब मुझे सक्षम का फुल फॉर्म लिखकर बताओगे कमेंट बॉक्स में। कल रात वाले क्वेश्चंस में भी हमने सक्षम का फुल फॉर्म किया था। तो पेट्रोलियम और नेचुरल गैस मिनिस्ट्री ने, मतलब धर्मेंद्र प्रधान जी की अध्यक्षता में जो काम कर रही है, उसने ग्रीन एनर्जी को स्प्रेड करने के लिए, ग्रीन एनर्जी से अवेयर करने के लिए लोगों को सक्षम नाम का एक कैंपेन जो है स्टार्ट किया है, जिसमें ये कहा गया है कि कैसे क्लीनर फ्यूल्स का इस्तेमाल किया जा सके। इसके अलावा ग्रीन और क्लीन एनर्जी का इस्तेमाल करना है, पॉल्यूशन को कंट्रोल करना है। तो इन सारे के सारी जो है चीज़ों को अचीव करने के लिए एक सक्षम नाम का कैंपेन लॉन्च कर दिया है पेट्रोलियम और नेचुरल गैस मिनिस्ट्री ने। अगर है सक्षम का फुल फॉर्म तो सब लोग बताओगे कमेंट बॉक्स में लिखकर। कल रात के क्वेश्चन में मैंने सक्षम का बताया था फुल फॉर्म, ठीक है ना। यस बिल्कुल प्रवीण सर, वाघा बॉर्डर बहुत अच्छा लगता है, बिल्कुल मैं भी गई हूँ और डेफिनेटली बहुत अच्छा लगता है जब शाम को जो है फ्लैग जब सुबह चढ़ाया जाता है, उसके बाद जब फ्लैग को जो है डाउन किया जाता है, उतारा जाता है, तो एक अलग ही एक्सपीरियंस रहता है। तो बिल्कुल जो लोग नहीं गए हो जरूर विजिट करना अपने सिलेक्शन के बाद वाघा बॉर्डर में। कहाँ पर लोकेटेड है प्रवीण सर, बता दो सबको भाई वाघा बॉर्डर जो है कहाँ पर लोकेटेड है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं, यस सक्षम का एब्रीवेशन <clears throat> जल्दी से बताओ भाई। चलो निशा मैम ने बता दिया, देखो शरद सर, संरक्षण, संरक्षण, संरक्षण समता महोत्सव, ठीक है ना, ओके, संरक्षण समता महोत्सव, ठीक है। संरक्षण करना है, एनर्जी को जो है क्या करना है, कंजर्व करना है, तो उसके लिए जो है सक्षम का क्या किया गया है, फुल फॉर्म दिया गया है संरक्षण समता महोत्सव। ओके चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं, अगली न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं। होम मिनिस्टर जो है आधारशिला उन्होंने रखी है ninety seventh battalion of RAF की। तो अमित शाह जी को आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, जिन्होंने आधारशिला रखी है, फाउंडेशन स्टोन रखा है, लॉन्चिंग की है ninety seventh battalion of RAF की। तो ये आरएएफ क्या है, ये है रैपिड एक्शन फोर्स। ये आरएएफ क्या है, रैपिड एक्शन फोर्स है। अब सुनना ये है क्या। अमित शाह जी ने आधारशिला रखी है ninety seventh battalion of RAF की, रैपिड एक्शन फोर्स की। कहां पर? बुलावर में, जो लोकेटेड है शिमोगा डिस्ट्रिक्ट में। और शिमोगा डिस्ट्रिक्ट कहां पर लोकेटेड है? कर्नाटका में। तो जैसा कि सबको पता है कि अमित शाह जी जो है कहां पहुंचे हुए थे, कर्नाटका के विजिट पर थे। तो वहां ने, वहां पर उन्होंने रैपिड एक्शन फोर्स के 97 बटालियन की आधारशिला रख दी, ठीक है ना। ये जो कैंपस है ये केंद्रीय विद्यालय में लगाया जा रहा है कर्नाटका में। अब ये रैपिड एक्शन फोर्स जो है ये काम क्या करती है? तो अगर मैं बात करूँ रैपिड एक्शन फोर्स जो है इसका काम क्या रहता है कि कहीं पर भी अगर राइट्स हो रहे हैं, दंगे हो रहे हैं, ठीक है ना, तो वहाँ पे तुरंत ये रैपिड एक्शन फोर्स क्या हो जाती है, पहुँच जाती है। तो ये कहा गया है कि ये एक इंपॉर्टेंट जो है, एक इंपॉर्टेंट फोर्स रहती है और कहीं ना कहीं जो है इसकी जो है बटालियन रहनी ही चाहिए। इसके लिए 97 battalion of rapid action force की लॉन्चिंग कर गई है। कैंपस रहेगा कहाँ पर, कर्नाटका में लोकेटेड रहेगा। हाल ही में जो है मोदी सरकार ने नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी की भी बात की थी और नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी भी बनाने की बात की थी, जो स्पेशलाइज्ड वर्क फोर्स के लिए काम करने वाली है और उसी को आगे बढ़ाते हुए इस रैपिड एक्शन फोर्स का भी क्या कर दिया है, शुभारंभ कर दिया है। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगली न्यूज की तरफ, तो prime minister pays tribute to MGR on its birth anniversary. तो 17 जनवरी की अगर मैं बात करूँ तो 104th बर्थ एनिवर्सरी जो है वो मनाई गई। लीजेंडरी एक्टर और former chief minister of Tamil Nadu कौन, एमजीआर, ठीक है, कौन, एमजीआर। तो बहुत सारे लोगों ने नाम सुना होगा भाई, एमजीआर का फुल फॉर्म क्या है, मरुथर गोपाला रामचंद्रन जी, जो लीजेंडरी एक्टर हैं और फॉर्मर चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं किसके, तमिलनाडु के। तो उनकी जो है हंड्रेड एंड फोर्थ बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया गया, जिसे एमजीआर एनिवर्सरी के तौर पर मनाया गया, ठीक है ना। तो बिल्कुल जो है उन्होंने चीफ मिनिस्टर का कार्यकाल निभाया था, तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर रहे 1977 से लेकर 1987 तक। इसके अलावा लीजेंडरी एक्टर भी रहे हैं। तो उनके उपलक्ष्य में जो है उनकी बर्थ सेरेमनी पर प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने क्या दिया था, ट्रिब्यूट दिया था। नेक्स्ट बात करें अगर हम, तो जो एमजीआर है उन्हें भारत रत्न अवार्ड से नवाजा गया था, इंडिया के हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड से नवाजा गया था। कब, 1988 में जो है नवाजा गया था। 1987 में उनकी डेथ हो गई थी, पोस्टुमस अवार्ड दिया गया था, मरणोपरांत उन्हें यह अवार्ड दिया गया था। अच्छा, भारत रत्न जो है वो मरणोपरांत दिया जाता है, लेकिन ध्यान रखना ये कह दिया गया है कि नोबेल पुरस्कार जो है, नोबेल प्राइजेस जो है वो पोस्टुमस नहीं दिए जाएँगे, मरणोपरांत नहीं दिए जाएँगे। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं, यस नेक्स्ट बढ़ रहे हैं। <clears throat> Okay Kiran ma'am, it's okay, कोई इशू नहीं है किरण मैम। चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो अगली न्यूज आ रही है वरुण कुमार, समालिया इमरात फारूकी और चार अदर इंडियन शटलर्स मतलब बैडमिंटन प्लेयर्स जो हैं उन्होंने अपना टॉप 10 स्पॉट कंफर्म कर लिया है लेटेस्ट वर्ल्ड जूनियर रैंकिंग जो आई है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की। अब देखो क्या क्या इंपॉर्टेंट रहेगा कि वरुण कुमार किस खेल से संबंधित है, इसके अलावा शामिया इमाद फारूकी किस खेल से संबंधित है। अगर मैं बात करूँ तो फिर वो क्वेश्चन पूछ लेगा। अगर हम बात करें तो ट्रेसा जॉली किस खेल से संबंधित है, तस्मीन मिर किस खेल से संबंधित है, अदिति भट्ट किस खेल से संबंधित है। तो वरुण को, कुम, वरुण कपूर, सामिया इमाद फारूकी और चार अदर इंडियन शटलर्स मतलब बैडमिंटन प्लेयर जो हैं उनको रैंकिंग मिली है जो लेटेस्ट बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन की वर्ल्ड जूनियर प्लेयर्स की रैंकिंग आई है उसमें। अब मुझे एक बात बता दो, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन मतलब बी डब्ल्यू एफ का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेटेड है?
बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर जो है कहां पर लोकेटेड है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो। भाई बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर ना स्विट्जरलैंड में लोकेटेड नहीं है, ये कहां पर लोकेटेड है? कुआलालंपुर में लोकेटेड है। और कुआलालंपुर किसकी कैपिटल है? मलेशिया की कैपिटल है। किसकी कैपिटल है? मलेशिया की। वहां पर बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का क्या है? हेडक्वार्टर लोकेटेड है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो sporting facilities to be named after renowned athletics, ठीक है, किरण रिजिजू जी जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर है उन्होंने ये कहा है कि आने वाले समय में स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो है, आने वाले समय में स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो है अलग अलग जगह पर air conditioner wrestling halls, swimming pool, national centre of excellence NOCE जो लखनऊ में लोकेटेड है और 100 बेडेड हॉस्टल बनाएगी national centre of excellence Bhopal में, जहां पर ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी और हॉस्टल्स रहेंगे रिनॉन्ड एथलेटिक्स के नाम पर, ठीक है। तो नेशनल सेंटर ऑफ एक्सीलेंस एक तो बना हुआ है स्पोर्ट्स के लिए कहां पर? लखनऊ में, और एक जो बना हुआ है वो कहां पर बना हुआ है? भोपाल में। तो नई जो है बिल्डिंग्स को कंस्ट्रक्ट किया जाएगा अलग अलग खिलाड़ियों के नाम पर, ये कहा है स्पोर्ट्स मिनिस्टर किरण रिजिजू जी ने। अगली बात करें, नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ रहे हैं तो आप अमित शाह जी को देख रहे हो, ठीक है ना। इन्होंने जो कहा है वो ये कहा है we need to change the way we view police, ठीक है। हमने बात की क्या रैपिड एक्शन फोर्स की, इन्होंने क्या की शुरुआत की, 97 बटालियन की आधारशिला रखी है। तो अमित शाह जी कहां पर पहुंचे? कर्नाटका पहुंचे। अमित शाह जी जो कर्नाटका पहुंचे, यहां पर इन्होंने देख लो रैपिड एक्शन फोर्स सेंटर बनाया है शिवमोगा, कहां पर? कर्नाटका में। शिवमोगा कर्नाटका में इन्होंने रैपिड एक्शन फोर्स की क्या रखी, आधारशिला रखी है। तो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो भूमि पूजन की शुरुआत कर दी गई है। दो दिन के दौरे पर रहे अमित शाह जी कर्नाटका में, जहां पर इन्होंने रैपिड एक्शन फोर्स जो है उसकी आधारशिला रख दी। रैपिड एक्शन फोर्स जो है ये एक स्पेशलाइज्ड विंग है सीआरपीएफ की, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की एक स्पेशलाइज्ड विंग है, उसके अंदर काम करती है। ये सबसे पहली बटालियन है इस स्टेट की, ठीक है। स्टेट गवर्नमेंट ने जो है सीआरपीएफ के लिए एक अमाउंट ऑफ लैंड घोषित कर दिया कि इतने अमाउंट के लैंड पर जो है क्या बनाया जाएगा, इतने एकड़ के लैंड पर ये पूरे इंस्टीट्यूट को क्या किया जाना है, तैयार किया जाना है। तो रैपिड एक्शन फोर्स की 97 बटालियन का जो है एक सेंटर बनाया जाएगा, कहां पर? कर्नाटका में लोकेटेड रहेगा। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो डीजीसीए ने अप्रूवल दे दिया है ओरवकल एयरपोर्ट का, जो कहां पर लोकेटेड है? कुरनूल में लोकेटेड है। जो कहां पर लोकेटेड है? कुरनूल में लोकेटेड है। और कुरनूल कहां पर लोकेटेड है? आंध्र प्रदेश में लोकेटेड है। तो director general of civil aviation, director general of civil aviation ने यह कहा है कि एक नया एयरपोर्ट जो है वो ओपन किया जाएगा, जिसका नाम है क्या? ओरवकल एयरपोर्ट, जो कहां पर लोकेटेड रहेगा? कुरनूल में लोकेटेड रहेगा। और कुरनूल कहां पर है? आंध्र प्रदेश में। और आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर का नाम क्या है? वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी हैं। वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी हैं। अब कौन मुझे बताएगा director general of civil aviation कौन है, डीजीसीए कौन है देश के? Director general of civil aviation कौन है? भाई सिविल एविएशन मिनिस्ट्री तो किनके पास है? हरदीप सिंह पुरी जी के पास है। किनके पास है? हरदीप सिंह हरदीप सिंह पुरी जी के पास है। Director general of civil aviation कौन है देश के? Director general of civil aviation कौन है देश के, ये कौन बताएगा? जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो भाई। Director general of civil aviation कोई है भी कि नहीं है, और अगर है तो उनका नाम क्या है? तो एक नया एयरपोर्ट नाम क्या है? ओरवकल एयरपोर्ट, कहाँ पर? कुरनूल सिटी में। और कुरनूल सिटी कहाँ पर लोकेटेड है? कर्नाटका में लोकेटेड है। कहाँ पर लोकेटेड है? कर्नाटका में लोकेटेड है। भाई डायरेक्टर जनरल बताओ जल्दी से, कौन है डीजीसीए के? कौन है? अरुण कुमार जी हैं। कौन है? अरुण कुमार जी हैं। जो आईएएस ऑफिसर हैं वो डायरेक्टर जनरल है किसके? डीजीसीए के। Director general of civil aviation एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो एयरक्राफ्ट अमेंडमेंट बिल 2020 के तहत बनाई गई थी, ठीक है ना। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है और डायरेक्टर जनरल कौन है? अरुण कुमार जी हैं। चलो नेक्स्ट बढ़ रहे हैं, यस अगले न्यूज की तरफ, और अगली न्यूज आ रही है migratory bird flock to Punjab wetland. अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर जो है पलायन करने वाले पक्षियों को देख पा रहे हो, माइग्रेटरी बर्ड्स को देख पा रहे हो, और ये क्या है? पोचार्ड है, ठीक है। पोचार्ड नाम की बर्ड्स हैं, ये हाल ही में देखी गई हैं कहां पर? हरिका वेटलैंड में, हरिका की आर्द्र भूमि में। तो इंपॉर्टेंट क्या है कि हरिका वेटलैंड जो है कहां पर लोकेटेड है? पंजाब में लोकेटेड है। कहां पर लोकेटेड है? पंजाब में लोकेटेड है। तो बहुत सारी विंटर माइग्रेटरी बर्ड्स, पलायन करने वाली जो सर्दियों में आती हैं बर्ड्स, वो देखी गई हैं। तो टूरिस्ट के लिए एक बड़ा अट्रैक्शन होती है। तो पंजाब के हरिका वेटलैंड में बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड्स का क्या देखा गया है? फ्लॉक देखा गया है, ठीक है ना। जो पक्षियों का समूह होता है उसे क्या कहा जाता है भाई? फ्लॉक कहा जाता है। तो पोचार्ड जो है देखी गई है। तो पोचार्ड एक जो है टाइप ऑफ बर्ड होती है। यहाँ पे हरिका वेटलैंड इंपॉर्टेंट रहेगा, जो कहाँ पर लोकेटेड है? पंजाब में लोकेटेड है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो भाई बिडेन के जो है पूरे के पूरे कार्यकाल में अगर हम बात करें तो बिडेन ने जो पूरी एक समिति बनाई है और बिडेन का जो पूरा का पूरा, जैसे हमारे यहाँ क्या रहती है, एक पूरी संसद रहती है जिसमें बहुत सारे मेंबर्स होते हैं, वैसे बिडेन ने रोप किया है कि 20 इंडियन अमेरिकन जो हैं शामिल रहेंगे उनकी पूरे के पूरे किसमें, मैनेजमेंट बोर्ड में। तो जो बिडेन जो यूएसए के 20 जनवरी की अगर मैं बात करूं तो 20 जनवरी को इनॉग्रेशन रहेगा, जहां पर जो बिडेन जो 46 प्रेसिडेंट बनेंगे यूएस के, एक हिस्टोरिक इवेंट रहेगा जहां पर कमला हैरिस जो है पहली बार जो है स्वॉर्न किए जाएंगे as a vice president, first ever Indian origin African American जो है जिन्हें वाइस प्रेसिडेंट बनाया जा रहा है किसका, यूएस का। इसके अलावा इस पूरी समिति में बाईस बीस जो है इंडियन अमेरिकन क्या रहेंगे, शामिल रहेंगे। 20 इंडियन अमेरिकन जो है शामिल रहेंगे। तो आप देख पा रहे हो डॉक्टर विवेक मूर्ति जी भी जो है जो बिडेन के पूरी की पूरी टीम में मौजूद रहेंगे। नीरा टंडन जो है वो भी मौजूद रहेंगी। अगर मैं बात करूं तो बहुत सारे लोगों के नाम यहाँ पे शामिल किए गए हैं, तो 20 इंडियन अमेरिकन शामिल रहेंगे और जिसमें से 17 लोग जो है वो व्हाइट हाउस की की पोजीशंस पर रहेंगे, इंपॉर्टेंट पोजीशंस पर रहेंगे। और इन 20 इंडियन अमेरिकन में से 13 तो क्या है, महिलाएं हैं जो की पोजीशन में रहेंगी जो बिडेन के एडमिनिस्ट्रेशन में। तो कौन-कौन जो है वो शामिल रहेगा, तो अगर मैं बात करूं कौन-कौन शामिल रहेगा तो नीरा टंडन है, ये डायरेक्टर रहेंगी व्हाइट हाउस ऑफिस में। इसके अलावा डॉक्टर विवेक मूर्ति जो हैं डॉक्टर विवेक मूर्ति जो है यूएस सर्जन जनरल रहेंगे, जो सबसे बड़ी पोस्ट होती है हेल्थ सर्विसेज में। अगर मैं बात करूं वनीता गुप्ता की तो ये एसोसिएट अटॉर्नी जनरल रहेंगी, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें उजरा तिया की तो ये जो है अंडर सेक्रेटरी रहेंगी सिविलियन सिक्योरिटी में। तो ऐसे बहुत सारे लोगों के नाम क्या किए गए हैं, शामिल किए गए हैं, तो ध्यान रखने पड़ेंगे सारे नाम, इसलिए जो है एक बार न्यूज को पढ़ लेना। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो विदुर शर्मा, विदुर शर्मा जो है यूएसए के वायरस रिस्पॉन्स टीम में शामिल रहेंगे। तो जो बिडेन ने यह भी कह दिया कि विदुर शर्मा जो है इंडियन अमेरिकन है, ये एक इंपॉर्टेंट हेल्थ पोजीशन एक्सपर्ट रहेंगे। विदुर शर्मा को यूएस की वायरस रिस्पॉन्स टीम का अध्यक्ष बना दिया गया है। अब इंडियंस जो है, इंडियंस अमेरिकन जो है यूएसए में कहां कहां पर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पोजीशन पर है देख लेते हैं। तो सबसे पहले कमला हैरिस जिन्हें वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया यूएसए का, डॉक्टर राज नायर को हाल ही में चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर बनाया गया यूएस आर्मी का, senior director for South Asia US में कौन है, इंडियन सुमोहन गुहा है। इसके अलावा Kashyap Pramod Patel chief of staff है, यूएस डिफेंस सेक्रेटरी हैं। राजाचारी जी का नाम सुना होगा, हमने हाल ही में बात की थी कि नासा के मिशन में इन्हें भी शामिल किया गया है, ठीक है। इसके अलावा तरुण छाबड़ा जी जो सीनियर डायरेक्टर हैं टेक्नोलॉजी और नेशनल सिक्योरिटी में यूएसए में, विदुर शर्मा जी हाल ही में यूएस की वायरस रिस्पॉन्स टीम में क्या किए गए हैं, शामिल किए गए हैं। तो इंडियन अमेरिकन जो यूएस में पूरी तरीके से छाए हुए हैं, तो आप इनकी पूरी लिस्ट देख सकते हो। इसके अलावा जो आज के न्यूज़पेपर में सारी लिस्ट आई है, इसे भी मैं जो है कल समराइज फॉर्म में लिख दूंगी कि किसे जो है कौन कौन सा डिपार्टमेंट दिया गया है, ठीक है ना। थोड़ा सा जो है 20 जनवरी आ जाए, पूरी तरीके से क्या हो जाए, नाम अच्छे से घोषित हो जाए, उसके बाद हम पूरी क्या देख लेंगे, एक बार समरी देख लेंगे। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगली न्यूज की, तो छठवीं बार, छठवीं बार युवेरो मोसेवेनी, युवेरो मोसेवेनी जो है युगांडा के क्या बन गए हैं, प्रेसिडेंट बन गए हैं, ठीक है ना। तो छठवीं बार जो है युवेरो मोसेवेनी जो है युगांडा के क्या बन गए हैं, प्रेसिडेंट बन गए हैं। अब मुझे एक बात बता दो कोई कि युगांडा की कैपिटल क्या है और युगांडा की करेंसी क्या है, और ये जो युगांडा कंट्री है ये है कहां पर? युगांडा की कैपिटल और युगांडा की करेंसी लिखकर बताओगे फटाक से कहां पर, कमेंट बॉक्स में। और युगांडा जो है ये कंट्री है कहां पर, तो युगांडा जो है वो कहां पर लोकेटेड है भाई, ईस्ट अफ्रीकन कंट्री है, ईस्ट अफ्रीका में लोकेटेड है, मतलब अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है, ठीक है। युगांडा की अगर हम बात करें तो युगांडा की कैपिटल तो क्या है, कंपाला है। युगांडा की कैपिटल क्या है, कंपाला है। और अगर हम बात करें युगांडा के किसके बारे में, करेंसी के बारे में, ठीक है, युगांडा की करेंसी क्या है, तो युगांडा की करेंसी क्या है, शिलिंग है, युगांडियन शिलिंग कहा जाता है। तो युगांडा की करेंसी क्या है, शिलिंग है। तो ध्यान रखना युवेरो मोसेवेनी जो है छठवीं बार जो है प्रेसिडेंट बन गए हैं, प्रेसिडेंट बन गए हैं किसके, युगांडा के बने हैं, किसके बने हैं, युगांडा के बने हैं। चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं, ठीक है ना <clears throat> भाई युगांडा की कैपिटल रवांडा नहीं है, रवांडा जो है युगांडा की कैपिटल रवांडा नहीं है।
ठीक है ना। युगांडा की कैपिटल रवांडा नहीं, रवांडा एक अलग से कंट्री है, रवांडा जो है वो एक अलग से कंट्री है और रवांडा जो है इसकी कैपिटल किगाली है, रवांडा की कैपिटल किगाली है, ठीक है। रवांडा एक अलग से कंट्री है। युगांडा की कैपिटल कंपाला है और करेंसी क्या है, बिल्कुल शिलिंग है। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगली न्यूज की तरफ। तो एक यूथ जो है, एक 24 साल का युवा जो है मारा गया ये जलीकट्टू फेस्टिवल में। तो भाई जलीकट्टू फेस्टिवल के बारे में अगर हम बात करें तो सुप्रीम कोर्ट और इसके अलावा जो है इसका लीगल एस्पेक्ट जो है वो बहुत समय से बना हुआ है। तो जलीकट्टू जो कॉन्ट्रोवर्शियल स्पोर्ट है किसका, तमिलनाडु का, उसमें जो है एक युवा फिर से मारा गया है। तो ये एक बुल टेमिंग स्पोर्ट होता है जिसमें जो बुल होता है, ठीक है, जो बैल होता है उसके गले में सोने के कॉइन्स और सिल्वर के कॉइन्स बांधे जाते हैं और जो उसे कंट्रोल कर लेता है और वो जो है गठरी जो उसके गले में बंधी रहती है उसे हासिल कर लेता है, वो विजयी माना जाता है। तो तमिल वर्ड्स में जली और कट्टू दोनों का अलग-अलग मतलब होता है। मीन्स सिल्वर और गोल्ड कॉइन्स जो उस बुल के हॉर्न्स में क्या कर दिए जाते हैं, हॉर्न्स में और उसके गले में या फिर क्या किए जाते हैं, टाई किए जाते हैं, बांधे जाते हैं। तो तमिलनाडु का ये जो एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जो पोंगल मतलब हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है, तो वहां पर ये फेस्ट, ये जो है स्पोर्ट्स क्या किया जाता है, खेला जाता है। अभी तक अगर मैं बात करूं 2010 से लेकर 2014 तक तो बहुत सारे जानें जो है गई हैं इस जलीकट्टू फेस्टिवल में। सुप्रीम कोर्ट ने 2014 में एनिमल क्रुएलिटी कहते हुए कि जानवरों पर ये जो है क्रूअल बहुत बिहेवियर है, इसके लिए 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने इस खेल को बैन भी किया था। लेकिन फिर से जो है वहां के लोगों ने खूब प्रोटेस्ट किया कि ये हमारे कस्टम्स और ट्रेडिशंस के विरुद्ध है, जिस वजह से जो है ये फेस्टिवल अभी भी क्या किया जाता है, खेला जाता है। तो ये बुल टेमिंग फेस्टिवल है जो पॉपुलर है मदुरई में, तिरुचिरापल्ली, थेनी, ठीक है ना, डिंगुल डिस्ट्रिक्ट्स, ये सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट जो है तमिलनाडु के वहां पे फेमस है। तो तमिलनाडु का जो हार्वेस्ट फेस्टिवल पोंगल रहता है और जो सेकेंड वीक में मनाया जाता है, उस समय ये जलीकट्टू का फेस्टिवल मनाया जाता है। तो लीगल बैटल बहुत सारी रही है। जलीकट्टू जो है 2007 में पहली बार स्क्रूटनी में आया था, नजर में आया था कि एनिमल वेलफेयर बोर्ड ने और पेटा ने ये कहा था, सुप्रीम कोर्ट को क्या किया था, पिटीशन दिया था कि ये जो है कहीं ना कहीं एनिमल पर क्रुएलिटी है। तो बहुत सारे इसके लीगल बैटल्स रहे हैं, बहुत सारे लीगल बैटल्स रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही जैसे तमिलनाडु में जल्लीकट्टू होता है ना, वैसे ही कर्नाटका में भी एक सिमिलर स्पोर्ट होता है कंबाला नाम का, ये भी जो है बड़ा लीगल बैटल झेलता रहता है, ठीक है। कंबाला जो है ये भी एक ऐसे ही जल्लीकट्टू जैसा फेस्टिवल होता है जो कहाँ पे मनाया जाता है, कर्नाटका में। ये भी एक तरीके का स्पोर्ट्स होता है। नेक्स्ट बात कर रहे हैं तो जो इंपॉर्टेंट रहा, जो लार्जेस्ट वैक्सीनेशन ड्राइव हुई 16 जनवरी से, तो 2.24 लाख जो है वैक्सीनेशन दी गई है दो दिनों में, जिसमें से 447 लोगों को जो है एडवर्स रिएक्शंस देखे गए हैं, लेकिन उनमें से सिर्फ और सिर्फ तीन ही लोग ऐसे हैं जिन्हें हॉस्पिटलाइजेशन की रिक्वायरमेंट पड़ी है। तो ये भी कहा गया है कि अगर कोई एडवर्स रिएक्शन होता है तो बिल्कुल सीरम इंस्टीट्यूट जो है उसे क्या करेगी, कंपनसेट करेगी, मुआवजा भी प्रोवाइड करेगी, ठीक है। तो अभी तक जो है टू फोर लाख वैक्सीनेशन प्रोवाइड कर दी गई है दो दिनों में। बहुत सारे जो स्टेट्स हैं वहां पर टीका इनक्यूलेशन टारगेट जो है वो भी मैच नहीं हो पाया है, मतलब टीका का जो टारगेट दिया गया था कि इतनी वैक्सीनेशन देनी है वो भी टारगेट अचीव नहीं कर पाए, क्योंकि ये भी कहा गया है कि राज्य सरकारों के द्वारा कि हम किसी को फोर्स नहीं कर सकते कि वो वैक्सीनेशन ले ही, तो बहुत सारे लोग डर के मारे ये वैक्सीनेशन नहीं भी ले रहे। मैं देखी थी पूना वाला जो सीरम के क्या थे अध्यक्ष हैं सीरम इंस्टीट्यूट के, उन्होंने भी वैक्सीनेशन ली है, ठीक है। तो 2.25 लाख जो है वैक्सीनेशन दी गई है इन दो दिनों में, तो सबसे बड़ा जो है वैक्सीनेशन कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट जो है वो न्यूज है ये कि 2020 का वर्ष जो रहा है 2016 के वर्ष के जैसे सबसे गर्म वर्ष रहा है। तो हाल ही में नासा ने एक रिपोर्ट निकाली है जिसमें यह कहा गया है कि 2020 का जो वर्ष है 2020 उसने टाई कर लिया है 2016 के साथ और हॉटेस्ट ईयर बन गया है रिकॉर्ड पर, ठीक है ना, हॉटेस्ट ईयर बन गया है रिकॉर्ड पर। <clears throat> रश्मिता मैम सिर्फ और सिर्फ पीजेंट जो है ना, सिर्फ और सिर्फ पीजेंट जो है अपने क्या लेकर आते हैं, जो फार्मर्स होते हैं अपने किनको लेकर आते हैं, अपने बैलों को, अपने जो है किनको लेकर आते हैं, अपने जो है जानवरों को लेकर आते हैं। और कहीं ना कहीं जो है क्या किया जाता है, ये एक अवार्ड टाइप की सेरेमनी है, वहां पे उन्हें पैसा भी मिलता है, अवार्ड भी मिलता है, तो इस वजह से इस फेस्टिवल को क्या किया जाता है, अरेंज किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ रहे हैं भाई, इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, यूके ने इन्वाइट किया है मोदी जी को जी सेवन समिट के लिए जून में। तो जी सेवन का सम्मेलन होना है, ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज का सम्मेलन होना है, जून में होना है, कहां पर, कॉर्नवॉल में होना है, जो लोकेटेड है कहां पर, यूके में, और मोदी जी को सेलिब्रेट किया गया है। इसके अलावा मोदी जी के अलावा, मतलब इंडिया के अलावा ऑस्ट्रेलिया और साउथ कोरिया में, साउथ कोरिया से भी लोगों को क्या किया गया है, सेलिब्रेट किया गया है, वहां के अध्यक्षों को भी सेलिब्रेट किया गया है एज अ गेस्ट कंट्रीज, क्योंकि इंडिया जी सेवन की मेंबर नहीं है, क्योंकि इंडिया जी सेवन की मेंबर नहीं है। ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज में कौन कौन है भाई, फ्रांस है, Germany, Italy, Japan, UK, USA, Canada, ये शामिल हैं। और जो है मोदी जी को एज अ चीफ गेस्ट के तौर पर क्या किया गया है, इन्वाइट किया गया है। क्यों? वो इसलिए क्योंकि यूके के प्रेसिडेंट बोरिस जॉनसन ने क्या कर दिया था, अपना इवेंट कैंसिल कर दिया था रिपब्लिक डे का, ठीक है, तो उसी को थोड़ा बहुत कंपनसेट करने के लिए क्या किया गया है, चीफ गेस्ट के तौर पर इनवाइट कर लिया गया है मोदी जी को, ताकि जो है कोई बुरा ना मान जाए। चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं, तो एट मोर ट्रेन जो है कनेक्ट कर दी है मोदी जी ने, झाड़ी झंडी दिखा दी है कहां पर, केवड़िया, केवड़िया कहां पर है, गुजरात में। तो केवड़िया जो है वहां पर नौ आठ जो है नई ट्रेन्स को क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है मोदी जी के द्वारा, ताकि स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के उपलक्ष्य में जो बनाया गया है उस तक और टूरिस्ट पहुंच पाए। तो ये कहा है मोदी जी ने कि स्टैचू ऑफ लिबर्टी से ज्यादा विजिटर स्टैचू ऑफ यूनिटी में आने की गुंजाइश है, इस वजह से आठ ट्रेनों को कनेक्ट कर दिया गया है, किसके साथ, केवड़िया के साथ, मतलब गुजरात के साथ। नेक्स्ट पढ़ रहे हैं अगली न्यूज की तरफ, लेकिन आज की जो है इंपॉर्टेंट न्यूज इतनी ही थी। अब जल्दी से बता दो कि सब लोग जो है क्विज के लिए रेडी हो कि नहीं, येस और नो।
फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दो और जो है सब लोग कहाँ पर आ जाएंगे कमेंट बॉक्स में और आंसर देना क्या कर देना है, स्टार्ट कर देना है, ठीक है ना। यस निधि मैम बिल्कुल जो है धीरे धीरे सबको वैक्सीनेशन प्रोवाइड की जाएगी, पहले हेल्थ केयर वर्कर्स को, फ्रंट लाइन वर्कर्स को, एजेड पीपल को, उसके बाद हम लोग जो है वो क्या रहेंगे, हम लोग तो पे करके वैक्सीनेशन लेंगे। <laughs> चलो सब लोग जो है रेडी हैं कि नहीं एमसीक्यू के लिए? पहला क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, वो ये है, In how many districts the third phase of Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana has been launched? प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का तीसरा चरण कितने जिलों में शुरू किया गया है? तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की शुरुआत कब हुई थी? 2015 में हुई थी। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का तीसरा चरण का शुभारंभ कर दिया गया है, कितने डिस्ट्रिक्ट्स में, कितने जिलों में जो है इसका शुभारंभ किया गया है? ऑप्शन है 432, 550, 600 या फिर 711। तो बिल्कुल तीसरा चरण जो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का चालू किया गया है, ये कहाँ, कितने डिस्ट्रिक्ट्स पर लॉन्च किया गया है? यस, कितने डिस्ट्रिक्ट्स पर? 600 डिस्ट्रिक्ट्स पर इसकी क्या की गई है, लॉन्चिंग की गई है। Next question, By which year India has planned to achieve the target 20% ethanol blending with the gasoline? किस वर्ष तक भारत ने पेट्रोल के साथ 20% इथेनॉल सम्मिश्रण को लक्ष्य हासिल करने की योजना बनाई है? तो 20% इथेनॉल को मिलाया जाएगा किसके साथ? पेट्रोल के साथ, गैसोलीन के साथ, ताकि एफिशिएंट फ्यूल मिल पाए और गाड़ियों को की भी एफिशिएंसी अच्छी हो पाए, क्योंकि इथेनॉल की ब्लेंडिंग के साथ साथ ऐसा होता है कि पोल्यूशन भी क्या होता है, कंट्रोल होता है। तो 20% इथेनॉल ब्लेंडिंग जो है, इथेनॉल को ब्लेंड किया जाएगा, मिलाया जाएगा गैसोलीन पेट्रोल के साथ। ये जो टारगेट है ये इंडिया ने कब तक का रखा है, कब तक अचीव कर लेगा ये टारगेट? तो बिल्कुल इंडिया का टारगेट क्या है, 2025 तक का टारगेट है। कब तक का टारगेट है? 2025 तक का टारगेट है। Next question, Who among the following was appointed as the new chairman of Telecom Equipment and Services Export Promotion Council, that is TEPC? निम्नलिखित में से किन्हें दूरसंचार उपकरण और सेवा निर्यात संवर्धन परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो भाई टेलीकॉम इक्विपमेंट जो होते हैं, ठीक है, जो दूरसंचार उपकरण होते हैं, उसके लिए भी एक संस्था बनी हुई है TEPC, Telecom Equipment and Services Export Promotion Council, और इसके जो अध्यक्ष नए बनाए गए हैं वो किन्हें बनाया गया? संदीप अग्रवाल जी को बनाया गया। किन्हें बनाया गया? संदीप अग्रवाल जी को बनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, यस <clears throat> चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है स्क्रीन पर। With which country India has recently signed an MOU to enhance cooperation in information and technology including 5G technology? किस देश के साथ भारत ने हाल ही में पाँच जी फाइव जी टेक्नोलॉजी तकनीक सहित इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में सहयोग बढ़ाने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो हाल ही में जो है किस देश के साथ इंडिया ने इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी और फाइव जी टेक्नोलॉजी के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शन है साउथ कोरिया, वियतनाम, जापान या फिर ताइवान। तो बिल्कुल वो कौन सी कंट्री के साथ इंडिया ने एमओयू साइन किया है? भाई जापान के साथ साइन किया है। Next question, The United Nations has recently released a report, International Migration 2020 Highlights. According to the report, which country diaspora is the largest in the world? संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन 2020 हाइलाइट्स रिपोर्ट जारी की है। रिपोर्ट के अनुसार किस देश का प्रवासी दुनिया में सबसे ज्यादा है? तो ऐसी कौन सी कंट्री है जिनके नागरिक बाहर जाकर पलायन करते हैं और वहां पर जाकर ही काम करने लग जाते हैं? तो हमारे देश में ब्रेन ड्रेन भी हो रहा है, तो वो कौन सा है? तो इंडियन डायस्पोरा सबसे ज्यादा जो वर्ल्ड में है वो कौन है, कौन सी कंट्री के है? इंडियंस ही हैं। इंडियन सबसे ज्यादा यूएई में है, इसके अलावा सऊदी अरब में, फिर उसके बाद यूएसए में ये डेटा निकल कर आया है। यूनाइटेड नेशन की इंटरनेशनल माइग्रेशन रिपोर्ट में सबसे ज्यादा माइग्रेशन पलायन जो करते हैं वो इंडिया के लोग करते हैं दूसरी कंट्रीज में। कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटीज ना मिल पाना, ठीक है, इसके अलावा पॉलिटिकल बहुत ज्यादा प्रेशर होना, इसके अलावा घूसखोरी होना, जिस वजह से हमारे देश के अच्छे पढ़े लिखे लोग इंटेलेक्चुअल्स जो हैं वो कहीं ना कहीं दूसरी कंट्री में क्या कर लेते हैं, पलायन। इसके अलावा जॉब अपॉर्चुनिटीज ना मिल पाना, जिस वजह से भी उन्हें जो है सऊदी कंट्रीज में जाना पड़ता है। नेक्स्ट बात कर रहे हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which bank has partnered with Aditya Birla Wellness Private Limited to launch a wellness themed credit card? किस बैंक ने Aditya Birla wellness private limited के साथ साझेदारी करने के लिए एक वेलनेस थीम वाला क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो किस बैंक ने हाल ही में हमने देखा था आदित्य बिरला के साथ मिलकर एक wellness theme credit card launch किया था, जिसमें जो है हेल्थ से रिलेटेड सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाएंगी, रिवॉर्ड पॉइंट जो है वो दिए जाएंगे, हेल्थ चेकअप पर पर्सनलाइज्ड डाइट प्लान्स मिलेंगे। तो कौन से बैंक ने ये अग्रीमेंट साइन किया है? येस बैंक ने। कहां पर है हेडक्वार्टर लोकेटेड? मुंबई में। टैगलाइन क्या है? Experience our expertise, Yes Bank की। नेक्स्ट बात करें अगले क्वेश्चन की। Which of the following state has recently celebrated festival of cattle Kanuma on third day of Sankranti festival? निम्नलिखित में से किस राज्य ने हाल ही में संक्रांति त्योहार के तीसरे दिन उनका मवेशी एक फेस्टिवल है, उनका एक मवेशी त्योहार है कनुमा, उसे मनाया है? तो कनुमा नाम का फेस्टिवल जो है किसी स्टेट ने मनाया है, उनके कैटल का ये फेस्टिवल होता है, उनके मवेशी का ये फेस्टिवल है, नाम है कनुमा, जो तीसरे दिन संक्रांति फेस्टिवल के मनाया जाता है। कौन से राज्य ने ये फेस्टिवल सेलिब्रेट किया है? कनुमा नाम का। जैसे पोंगल होता है, जैसे अगर हम बात करें माघ बिहू होता है, जैसे ओणम होता है, जैसे हमारे यहाँ मकर संक्रांति होती है, जैसे लोहड़ी होती है, वैसे कनुमा नाम का फेस्टिवल कौन सा राज्य सेलिब्रेट करता है? तो बिल्कुल ऑप्शन है कौन सा? नन ऑफ these, क्योंकि कौन सा राज्य ने सेलिब्रेट किया है? तेलंगाना ने। ठीक है, कौन से राज्य ने सेलिब्रेट किया? तेलंगाना ने। Very good Rajan sir, Manmeet sir, बहुत बढ़िया, विवेक सर, ठीक है, क्या हो जाएगा भाई? नन ऑफ these हो जाएगा, बिल्कुल सही, नोटा हो जाएगा none of these Nisha ma'am, क्योंकि कहां पर ये सेलिब्रेट किया गया है? तेलंगाना में इसे सेलिब्रेट किया गया है। बहुत बढ़िया। Next question, who is the present MD and CEO of Yes Bank? Yes Bank के वर्तमान में एमडी और सीईओ कौन है? येस बैंक के वर्तमान में एमडी और सीईओ कौन है? तो भाई फाउंडर तो राणा कपूर थे, ठीक है, एमडी और सीईओ हाल ही में कौन है येस बैंक के? तो बिल्कुल वो कौन है येस बैंक के? कौन है भाई येस बैंक के हैं प्रशांत कुमार जी। एमडी और सीईओ कौन है? प्रशांत कुमार जी हैं, एमडी और सीईओ हैं, ठीक है ना। आराम से ऑप्शन को पढ़ना, मैंने नन ऑफ these इसीलिए तो रखा था। चलो नेक्स्ट बात कर रहे हैं, तो आज के जो है क्वेश्चंस यहीं पे एंड होते हैं। तो I hope बहुत सारी न्यूज रही है आज, जो है संडे की भी न्यूज रही, इसके अलावा पेपर कटिंग्स भी आज बहुत इंपॉर्टेंट रही हैं। तो बिल्कुल जितने भी प्यारे कैंडिडेट्स और प्यारे साथी और एस्पायरेंट्स मेरे साथ जुड़े थे, अगर अभी तक मेरे साथ टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो आप सिलेक्शन विद चांदनी के नाम से टेलीग्राम पर सर्च करके मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हो। सारे इंपॉर्टेंट नोट्स, पीडीएफ, सारी चीजें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। कोई दुख दर्द परेशानी हो तो बिल्कुल यहाँ पे क्या कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। और इसके अलावा भाई रात के 12 बजे वाला जो शो होता है जिसमें मैं 10 क्वेश्चंस कराती हूँ इंपॉर्टेंट, उसकी पूरे की पूरी पीडीएफ आपको mahendra guru, mahendra guru dot com की वेबसाइट पर अवेलेबल है। पूरे दिन की पीडीएफ अवेलेबल है, आप बिल्कुल उसे क्या कर सकते हो, वहां से चेक कर सकते हो। वो 10 ही क्वेश्चंस रहते हैं, इसलिए मैं टेलीग्राम पर उसे नहीं मेंशन करती हूँ कि फालतू में आपका डेटा भी यूज होगा और आपका मीडिया भी भरता जाएगा, इस वजह से नहीं, तो क्योंकि mahendra guru डॉट कॉम की वेबसाइट पर वो पूरे दिन के अवेलेबल रहते हैं। तो एक हफ्ते के पूरे निकाल लिया करो और एक साथ उसे रिवाइज कर लिया करो वहीं से। चलो नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो आज के सेशन की शुरुआत, आज के सेशन की जो है एंडिंग यहीं पर करते हैं। 7:30 से जो है आपका एडिटोरियल सेशन लगा होगा, तो बिल्कुल जुड़ना मत भूलिएगा। जितने भी प्यारे कैंडिडेट्स एस्पायरेंट्स मेरे साथ जुड़े हुए थे, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबा लें जिससे कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो पाए। भाई जाते जाते सेशन को लाइक करते जाइएगा। अब मिलेंगे रात में 12 बजे अपने 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। और हाँ, जिनका भी आईबीपीएस, आरआरबी, पीओ मेंस की एग्जामिनेशन है, ऑल द वेरी बेस्ट, बढ़िया से पढ़ाई करिएगा। आज से जो है मेंस का बैच की शुरुआत हो रही है जूम प्लेटफॉर्म पर, तो बिल्कुल उससे कनेक्ट हो, जुड़ना, कनेक्ट होना भी मत भूलिएगा अगर आपने प्री को क्वालिफाई किया है। तब तक के लिए thank you very much to all of you. सब लोग अपने अपने परिवार का खूब ध्यान रखिएगा, बढ़िया से टेंशन फ्री होकर जो है इस नए सप्ताह की शुरुआत करिएगा, न्यू वीक की शुरुआत करिएगा। Bye bye guys, take care, जय।